ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS NEWS. मैं शिल्पी त्रिपाठी आपका स्वागत करती हूं हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ मौजूद हैं सहारनपुर से कांग्रेस विधायक मसूद अख्तर जी। विधायक जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
जी थैंक यू.
विधायक जी, ये बताइए कि आपको ऐसा नहीं लगता कि आप दो भारत हो गए हैं, ग्रामीण और शहरी नाम के, कि शहर की तरफ तो सारी सरकारें ध्यान देती हैं लेकिन गांव की तरफ कोई ध्यान नहीं देता, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, जब से ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है प्रदेश में और देश में, ये गांव के लिए बातें तो बड़ी बड़ी करते हैं, किसानों के लिए बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन धरातल पर किसानों के लिए कुछ कुछ नहीं हुआ। किसान अन्नदाता है और पूरी अर्थव्यवस्था इस प्रदेश और देश के किसानों पर टिकी हुई है, लेकिन किसानों के लिए जो योजनाएं हैं, अभी आपने देखा होगा जो बजट आया है, इससे पहले जो पिछले साल का बजट था उसमें से जितनी योजनाएं कृषि के लिए थी, अधिकांश योजनाओं का पैसा खर्च ही नहीं हुआ, वो अभी भी उसमें बचा पड़ा है। तो किसानों के लिए कोई योजनाएं जो देते भी हैं उसको शुरू नहीं करते। किसानों की कहते हैं दो गुनी आय हम करेंगे, ये कह कर के वोट लेने का काम करते हैं, लेकिन किसानों के लिए धरातल पर कुछ नहीं होता। ये सिर्फ हवा हवाई बातें करते हैं बीजेपी वाले, धरातल पर कुछ नहीं करते हैं।
जो इस समय भारत जो है वो एक कृषि प्रधान देश है, लेकिन किसानों की जो दुर्दशा है वो किसी से छुपी नहीं है। तो इसके बारे में इस टाइम में जो वास्तविकता देखने को मिल रही है उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, कृषि प्रधान देश होने की वजह से मैंने जैसे पहले ही कहा है, आज किसान आत्महत्या करने पर मजबूर है। जो गन्ना किसान है उनका टाइम पर पेमेंट नहीं हो रहा है, भुगतान नहीं हो रहा है, छः छः महीने का बकाया भुगतान रुका पड़ा है। उसके अलावा जितने आलू किसान हैं, आपने देखा कि किस तरह से पिछले दिनों विधानसभा के सामने आलू को फेंक करके किसान ने अपनी बदहाली का सबूत देने का काम किया, किस तरह से टमाटर के जो पैदा करते हैं उन्होंने किस तरह से फेंक करके। आज तक सरकार समर्थन मूल्य ये कहते तो हैं कि हम किसान की आय दुगना करेंगे, लेकिन आज तक स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट बहुत दिनों से ये डिमांड है किसानों की कि किसानों का जो समर्थन मूल्य है वो स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट पर तय हो, लेकिन आज तक ये लोग सिर्फ कहते हैं, करते कुछ नहीं है। हमारी भी ये मांग है, हमने विधानसभा में भी ये बात उठाई है किसानों के लिए कि स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू किया जाए, जिससे किसानों को उनके समर्थ उनका समर्थन मूल्य, उनकी फसलों का वाजिब दाम मिलने का काम हो।
विधायक जी, अगर बात करें शिक्षा की तो गांव में जो स्कूल हैं उसमें अभी तक टीचरों की कोई व्यवस्था नहीं हो पाई है, इसके बारे में इस टाइम पे आपका क्या कहना है?
शिक्षा स्वास्थ्य का हाल भी यही है। सरकार खुद अपनी पीठ थपथपाने का काम कर रही है। शिक्षा के लिए आज भी प्राइमरी स्कूल में बच्चे आज भी टाट पट्टी पर बैठकर पढ़ रहे हैं, उनके लिए आज भी बेंच और कुर्सी उनके लिए मुहैया नहीं कराई गई है। आज भी ये आज भी शिक्षकों की भारी कमी देखने को मिल रही है और ये सिर्फ अपना पल्ला ये कहकर झाड़ लेते हैं, कोर्ट का बहाना बना करके। कई मामलों में इन्होंने देखा कि कोर्ट का बहाना बना करके शिक्षा मित्रों का हाल आपने देखा कि किस तरह से शिक्षा मित्र परेशान हाल हैं और शिक्षकों की भारी कमी की वजह से बच्चों की पढ़ाई इफेक्टिव हो रही है।
वो तो बात सही है, लेकिन जो आपकी जब उस टाइम पे सरकार थी तो उस टाइम पे ये व्यवस्था क्यों नहीं हुई थी कि जो अभी इस टाइम पे व्यवस्था नहीं है?
देखिए, हमारी सरकार लगभग इस प्रदेश में तीस साल से हमारी सरकार नहीं है। तीस साल पहले तक जो व्यवस्थाएं कांग्रेस ने दी थी, आज वो भी वो व्यवस्थाएं भी एज इट इज़ नहीं है, उनमें भी कमी आने का काम हुआ है, उसमें बढ़ाने का काम नहीं हुआ। तीस साल बहुत होते हैं, तीस साल से हम लोग सरकार में नहीं है। तीस साल पहले और तीस साल अब में बहुत फर्क है। आज तो देश बदल रहा है, देश बदलने की बात करते हैं। आज रोजगार नहीं है। इन्होंने कहा था हम सत्तर लाख लोगों को रोजगार देंगे, लेकिन कुछ नहीं है। सिर्फ इन्वेस्टर समिट के नाम पर इन्होंने एक फिर से बहकाने का काम किया है, युवाओं को बहकाने का काम किया है। इन्वेस्टर समिट एक टोटली एक धोखा है, युवाओं के लिए धोखा है और इसको फिर ये एक दो साल इसमें निकाल देंगे इन्वेस्टर समिट को दिखा करके। ये सिर्फ धोखा ही धोखा है, इसमें और कुछ नहीं है। कोई नौकरी ये आज तक नहीं दे पाए हैं। सिर्फ झूठ बोलने का, झूठ बोल करके सत्ता हासिल करती है और उसी का नतीजा है। आज आपने देखा जो आज रिजल्ट आए हैं, पहले नोटबंदी फिर जीएसटी की मार से पूरे प्रदेश और देश बदहाल है। चाहे किसान हो, चाहे मजदूर हो, व्यापारी हो, सब बदहाल है। और उसी का नतीजा, उसी का नतीजा है कि बीजेपी के प्रति ये रोष देखने को मिला है और ये रिजल्ट आपके सामने है कि आज बीजेपी के खिलाफ चाहे कोई भी कैंडिडेट हो, बीजेपी के खिलाफ आज ये जनता ने ये ऐलान कर दिया है कि जो भी चुनाव होगा हम बीजेपी के खिलाफ जाने का काम करेंगे और ये इनकी नाकामी का एक सबूत है।
विधायक जी, आपके हिसाब से क्या क्या गांव में होना चाहिए जो गांव की जनता जो है वो देश को उन्नत बनाने में योगदान दे सके?
देखिए, गांव में अभी बहुत कुछ होना बाकी है। सबसे पहले तो शिक्षा, हमारे बच्चे जो कल का भविष्य हैं, अगर वो शिक्षित नहीं होंगे, उनको सही तरीके से शिक्षा नहीं मिलेगी तो फिर ये देश और प्रदेश तरक्की नहीं करेगा। सबसे पहले शिक्षा में सुधार होना ज़रूरी है। जिस तरह का ये लोग दावे कर रहे हैं, नकल विहीन परीक्षाओं के जिस तरह से ये बात कर रहे हैं, वो सरासर, वो ज़्यादातर जिन्होंने, जिन बच्चों ने परीक्षाएं छोड़ी हैं, वो ज़्यादातर राजकीय स्कूल के बच्चे हैं, वो गवर्नमेंट स्कूल के ज़्यादातर बच्चे हैं जिन्होंने परीक्षाएं छोड़ी हैं। तो शिक्षा में सुधार कहाँ हुआ है? शिक्षा में सुधार है ही। जब तक शिक्षा में सुधार नहीं होगा तो गांव और ये प्रदेश और देश तरक्की नहीं, नहीं कर पाएगा। गांव के लिए आज भी ये गड्ढा मुक्त सड़कों का इन्होंने वादा किया था कि हम छः महीने में पूरे प्रदेश को गड्ढा मुक्त कर देंगे, लेकिन बहुत सारी जगह आपने भी देखा होगा गड्ढा मुक्त नहीं बल्कि सड़कें गड्ढा युक्त हो गई हैं। देहात में पीने का पानी, पेयजल की व्यवस्था सुचारू रूप से नहीं है। पेयजल हमारा स्वास्थ्य सबसे ज़रूरी है। अगर स्वास्थ्य नहीं होगा, हमारे बच्चों का, आने वाली नस्लों का अगर स्वास्थ्य नहीं सही, पानी सही नहीं होगा तो स्वास्थ्य सही नहीं होगा, और स्वास्थ्य सही नहीं होगा तो वो कल के भविष्य के लिए क्या कर सकते हैं। पानी की व्यवस्था नहीं है, शिक्षा की व्यवस्था नहीं है, सड़कों की व्यवस्था नहीं है, तो जब तक ये सब चीज़ें नहीं होगी तो प्रदेश और देश कैसे तरक्की कर पाएगा। स्वास्थ्य के मामले में आपने देखा कि आज भी गांव में तो क्या कहिए, शहरों में भी आम जनमानस की जो मूलभूत आवश्यकता है स्वास्थ्य, उसमें भारी कमी है। आज भी शहरों में आम जनमानस को अप्रशिक्षित और झोला छाप डॉक्टरों के चुंग में डॉक्टरों को अपना जीवन यापन उनके हवाले करने को मजबूर होना पड़ रहा है। प्रशिक्षित डॉक्टरों की, एक्सपर्ट डॉक्टरों की, एमडी डॉक्टरों की, एमएस डॉक्टर्स की भारी कमी है, जो आज प्रदेश में और देश में भारी कमी है। इस वजह से स्वास्थ्य सेवाओं में तमाम भ्रष्टाचार होने की वजह से स्वास्थ्य सेवाएं नहीं मिलने का काम हो रहा है। और इस क्षेत्र में भी आपने पिछले दिनों देखा, उन्नाव में जिस तरह से झोला छाप डॉक्टर ने इन्फेक्टेड सुई लगने की वजह से दो दर्जन से ज़्यादा पेशेंट एचआईवी से ग्रसित होने का काम हुआ। इसका ये नतीजा है, देखने को मिल रहा है कि स्वास्थ्य सेवाओं में कितनी गड़बड़ी आज भी है।
विधायक जी, आपके हिसाब से गांव में ऐसा क्या क्या होना चाहिए जो आम इंसान खुद खुश रह सके और अपने परिवार को भी खुशहाल रख सके?
देखिए, सबसे पहले मैंने अभी आपको बताया कि रोज़गार सबसे ज़रूरी है। इंसान को सबसे पहले दाल रोटी, रोटी कपड़ा और मकान की ज़रूरत है, उसके बाद सुरक्षा की ज़रूरत है। और आम जनमानस आज रोटी, रोज़ी रोटी से महरूम है, जो कि जितने भी इन्होंने केंद्र सरकार ने या प्रदेश सरकार ने जो फैसले लिए हैं, चाहे वो नोटबंदी का फैसला लिया हो, चाहे जीएसटी का फैसला लिया हो, इसमें टोटली इसमें ये सरकार फेल हुई है, नाकाम हुई है। रोज़गार ठप हो चुके हैं। जिन लोगों के रोज़गार चल रहे थे, ठीक ठाक रोज़गार चल रहे थे, उनके काम ठप हो गए हैं और आज आम जनमानस भूखमरी के कगार पर है। सबसे पहले रोज़ी रोटी अगर ये रोज़गार नहीं देंगे, सबसे पहले ज़रूरत है आम आम जनमानस की कि उसकी उसकी दाल रोटी चले, उसके बाद उसकी सुरक्षा हो। सुरक्षा के मामले में आप देख लीजिए, तमाम एनकाउंटर्स के बावजूद पूरे प्रदेश में तमाम एनकाउंटर्स के दावे आप देख रहे हैं, एनकाउंटर्स भी किए हैं और उसके बावजूद हत्याएं, लूट, डकैती, बलात्कार जैसी घटनाएं कम होने का काम नहीं ले रही हैं, नहीं हो रहा है। कानून व्यवस्था में भी ये पूरी तरीके से फेल हैं। जब तक कानून व्यवस्था सही नहीं होगी, सुचारू रूप से नहीं होगी, आम जनमानस खुले तौर पर बगैर डर के, बगैर दहशत के सड़कों पर घूम करके अपनी रोजी रोटी चलाने का काम नहीं करेगा, तब तक खुशहाली नहीं आएगी।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे सहारनपुर से कांग्रेस विधायक मसूद अख्तर जी, जिन्होंने हमारे सवालों के जवाब बहुत ही सही से दिए हैं। ABPS न्यूज़ में आज के लिए इतना ही। नमस्कार।